मेलो प्रेंट्स आज इस वीडियो में जानेंगे हैं HP Laser Z M126 Pro MFP NW प्रिंटर में Wi-Fi Direct का कैसे सेट अप करते हैं तो दोस्तों चलते हैं जानते हैं कैसे इसको सेट अप करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको पीण्टर को ओन करना है ओन करने के बाद में आपको browser menu button है यह press करना है जो सेटिंग वाला इसको press करेंगे इसको press करने के बाद में ऄहें लेट रा ignorance यह राइट मेनियो है इससे आपको जाना है नात्वरक से Käट आट पह में इसको को कर देंगे इसमें okay करने के बाद wireless में जाना है मैं उइप्वाई डारेक्ट इसको ओके करेंगे अभी इसमें OFF है तो on करके ओके कर देंगे गायज इसको on करने के बाद मैं okay कर देना अभी ओक है को इससे left arrow लेड़ोंसे दबाके ओन करके उन कर देंगे और इसका ये पासवर्ड हें ये नोट कर ले जब भी आप मोबायल वगरा से कनेक करो गे तो वह पासवर्ड आपको डायल करने रहेंगे उसके बाद में गाईज आपको यह वाइपाई का जो आइकन बनावा है यह दबाना है और कर देना है जाइज देख पारे है उसमें लाइट जल गई है लाइट जनने का मतलब है यह ओन हो चुका है तो इस प्रकार से आप अपने मोबाईल से या वाइपाई जो भी लेक्टोप अगरा से इसको डारेक कनेक कर सकते हो तो दोस्तो आयोप यह वीडियो आपको पसंद आ है ओड़ा है आप यह